बात उस समय की है जब पाँचो पांडव माता कुंती के साथ लाक्षा ग्रह के जलाई जाने के पश्चात कुछ समय के लिए राजपाट छोड़ कर ब्रहमणों के वेश में निर्वासितों का जीवन व्यतीत कर रहे थे इस प्रकार वो चलते चलते काम्यवन के घोर जंगलों में पहुच जाते हैं और वहीं विश्राम करने ही तो अपना पड़ाव डालते हैं उसी काम्यवन में बहुत शक्तिशाली नर्भक्षी राक्षश हिडिम्ब वे उसकी बेहन हिडिम्बा रहते थे हिडिम्ब राक्षश को मानोव मास बहुत प्रिय था और उसे बहुत दूर से ही मानोव की सुगंध आ जाती थी मानोव और मेरे क्षित्र में मानोव और मेरे क्षित्र में बहुत दिन हो गए, किसी मनुष्य का मास खाए, उसका रक्त पिए हिडिमबा, मेरी बैन कहा हो तुम हिडिमबा, हिडिमबा, हमारे सामने उपस्ति थो हिडिमबा, कहा हो मेरी बहन, कहा हो हिडिमबा, उपस्ति थो ब्राता हिडिम्ब के चार्णों में हिडिम्बा का प्रणाम प्रणाम आओ हिडिम्बा आज हम बहुत प्रसन है बहुत प्रसन है बहुत प्रसन है हिडिम्बा ब्राता श्रीक क्यों मैं आपकी प्रसन्यता का कारण जान सकती हूँ मनुष्य मनुष्य मेरी बैन मनुष्य हाँ मनुष्य हाँ मनुष्य हमारे चेत्र में मनुष्य आ गए हैं हमें उनकी गंध आ रही हैं डिम्बा गंध एक अर्सा बीद गया हमें मानव मास खाएं उनका रक्त पियें हाहा हाँ बड़ा आनन्द आएगा बड़ा आनन्द आएगा अता हिडिम्बा तुम जाओ और सभी मानवों को जीवित ही उठाकर यहां ले आओ हम उन्हें जीवित ही निगल जाएंगे हम उन्हें जीवित ही निगल जाएंगे जाओ जाओ जैसी आपकी आग्याब्राता हिडिम आपकी ये बहन हिडिमबा उन मनुष्यों को अभी ढूण कर आपके सामने प्रस्तुत करती है हमें जाने की आग्या दे भाईया जाओ आग्या है अजया है अजया है अजया है अजया है हुहआँहँहँहुँ हुहँँहुचचच हenson हुहँचच से लू Γ 종 खुझँ questa, है लुट हुआ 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 है हुआ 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 है वाह क्या बल्शाली सुन्दर पुर्ष है ऐसा लगता है मानुक काम देव स्यम्प्रिथ्वी पर उतर आये हुँ मैं तो इसको देख कर सुद्बुद पूल रही हुँ मेरा मन इस वीर पुर्ष के प्रति आसक्त होता जा रहा है क्या सोचने लग गई हिडिम्बा क्या तुम ये भी भूल गई क्या तुम किस कारे है तु यहां आये हो हां मुझे अच्छी तरह ग्यात है लेकिन मैं मैं वो कारे नहीं करूँगी नहीं करोगी क्या तुम्हें अपने प्राणों का बह नहीं अगर तुम्हारे प्राता हिडिम्ब को ये पता चला तो वो तुम्हें कदापी जीवित नहीं चौड़ेंगे इस कामी पुरुष के लिए मैं अपने प्राण भी दे सकती हूँ मैं नहीं डरती ब्राता हिडिम्ब ने मैं तो इससे विवाँ करना चाहते हूँ क्या तुमने अपनी सूरत कभी दरपण में देखी है हिडिम्बा नहीं ना तुम तो ये भी बूल गई कि तुम राक्षसी हो कितनी बदसूरत हो कहा वो सुन्दर बलशाली पर्ष हां क्या तुम तो सत्य गह रही हो हां हिडिम्बा अगर तुम इस रूप में इस मालों के सामने गई तो विवाँ करना तो धूर ये तो तुमसे डर कर ही भाग जाएगा तो फिर फिर मैं क्या गरूँ मैं इसके बिना जीवित नहीं रह सकती इसका तो एक ही उपाय है हिडिम्बा तुम इस मालों को सुन्दर स्त्री का भेश धारण कर अपने प्रेम जाल में फसाओ हाँ हिडिम्बा तुम्हारे अंदर इतनी शक्ती है कि तुम अपने शरीर को किसी भी रूप में प्रवर्दित कर सकती हो इसलिए तुम एक सुन्दर स्त्री का भेश बना कर इसे अपनी योर अकर्शित करो तुम्हारा कहना सकते है अब तो यही एक मात्रुपाए है मैं एक सुन्दर स्त्री का भेश धारण करते हो और इस मानव को कभी अपना असली रूप नहीं दिखाऊंगी हाहाँ muchís लुष में लुष में लुष में झाल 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 याँ झाल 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 कर ठंज ऑर तुचा करकenden नो ओैसर शच्राब कर वाए करते हैる कर्षकbest शाहिए कैसी खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे अब तेरे बिना जिया लागे ना लागे ना कैसी खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे अब तेरे बिना जिया लागे ना लागे ना कैसी खिलू उठी फूल देखो सारे चले थेंडी थेंडी हवाई चले थेंडी थेंडी हवाई मेरे दिल में ये हर्चल मचाए ये रंग बेरंग नसारे खुशियों का संदेशा है लाए दिखते प्याल का एहसास आज दिन है कोई खास दिल फिर भी कही ये लागे ना लागे ना कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे अब तेरे बिना जिया लागे ना लागे ना कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे ये मेहकी मेहकी पिजाओए मुझे प्यारे की राहे दिखाओए ये मेहकी मेहकी फिजाओए मुझे प्यारे की राहे दिखाओए हुआ मासं बेमान सा मेरे तन में अगन ये लागाए घटाओ ने खुला ये रास आती है मुझे को अब लाज पर खुंगट अब मैं ओढू ना ओढू ना कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे अब तेरे बिना जिया लागे ना लागे ना कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे बे नूर मेरी काया में गर प्यार का रंग भर जाए बे नूर मेरी काया में गर प्यार का रंग भर जाए जीवन की डगर में फिर तो जीने का मजा आ जाए बोले मेरे दिल का दान आने वाला है मेरा प्यार चंचल मन बिन पिया माने ना माने ना कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे कैसे खिलू उठी फूल देखो सारे मेरा दिल पिया तुछ को पुकारे हे सुन्दरी ठहरो तने एक ठहरो सुन्दरी आपकी इस मदू वाने और इससे भी कहीं बढ़कर आपके रूप सुन्दरी ने हमारे मन को विचलत कर लिया है क्रिपया आप हमें अपना प्रिच्चा दीजिए मैं अपना प्रिच्च देने से पहले आपका प्रिच्च जानना चाहूंगी कुमार मैं पांडू पोतर भीम सैन हूं और आपके रूप सुन्दरी पे इतना मंतर नुग्ध हूं और मैं आपसे विवा करना चाहता हूं बीना हम से हमारा प्रिच्च पूछे ही तुमारे इस रूप सुन्दरी को देख कर तुस्वर की अपसनाएं भी लज्जत हो जाए और मेरे विचार से आप जैसी सुन्दर नारी का सुन्दरता ही एक मातर प्रिच्च होना चाहिए नहीं राजगुमार सुन्दरता तो इस तन का मातर बहरी आवरण होता है और मेरे विचार से आप जिस पांड़ो कुल से संबंद रखते हैं वहा विवा के समय स्त्री की सुन्दरता के साथ उसके धरम, कुल, वे जाती को भी देखा जाता है और आपने हमसे बिना हमारा प्रिच्च जाने ही पिवा का प्रस्ताव रख दिया ये आपके शित्रिय कुल की प्रमप्राओं की व्रुध है कुंती पुत्र हमें अपनी कुल की प्रमप्राओं का अच्छी तरह ग्यान है सुन्दरी और हम शित्रिये अपने वचनों को प्रान देकर भी नभाते हैं आप चाहे जिस भी वंश, कुल वजाती से संबन्ध रखती हो किन्तु विवा के बाद तुम पांडव कुल की पुतरवदू हो हमें आपके अतीत से कोई रुची नहीं है लेकिन राजगुमार कभी कभी इनसान का अतीत उसके वर्तमान और भविश्य दोनों को अंदकार में डुबो देता है और, और मैं ये कदा भी नहीं चाहूंगी कि मेरे साथ ऐसे कोई घटनक घटित हो हे सुन्द्री, तो आप हमें अपना परिच्चा दे आप किर्श कुल से संबन्ध रखती है हे राजगुमार, मेरा संबन्ध राक्ष स्कुल से है क्या? हाँ, राक्ष स्कुल से और मेरा नाम हिडिमबा है और इस समय मैं आपके सामने अपना बेश बदल कर उपस्तित हुई हूँ क्या? हाँ, इस काम्यवन वे हेडिम देश के शेत्र में मेरे बड़े भाई राक्ष राज हेडिमब का अधिकार है वे बड़ा ही शक्तिशाली, नर्भक्षी, वे कुरूर राक्ष राक्ष है इस शेत्र में बहुत दूर दूर तक उनका आतंक है उनके भैसे कोई भी मनुश्य इस जंगल से नहीं गुजरता और जो कोई मनुश्य अंजाने में या रास्ता भटक कर इस जंगल में प्रिविश्च कर जाता है तो मेरा भाई हेडिम बड़ी ही क्रूरता से उसे मार कर खा जाता है क्योंकि उसे मानो मास बहुत पसंद है ऐसे दुष्ट अधर्मी और पापी को तुम अपना भाई कहती हो ऐसे नीच का तो तुमने सोईम ही गला दबा देने चाहिए मैं ऐसे नहीं कर सकती राजकुमार प्रन तु क्यों? क्योंकि एक तो भ्राता हेडिम कोई साधारन राक्षश नहीं वह बहुत ही शक्तिशाली वह मायावी है और दूसरे वो मेरे बड़े भाई है और यहीं नहीं राजकुमार उन्होंने मुझे ये आदेश दिया था कि मैं आपको पकड़ कर उनके सामने प्रस्तूत करूँ ताकि वो आपको खाकर अपनी भूग शांत कर सके तो आपको अपने ब्राता की आग्या का पालन करना चाहिए है दिम्बा नहीं नहीं मैं अपने मन से आपको अपने स्वामी मान चुकी हूँ और एक पती वरतानारी अपने सुहाग की रक्षा करती है उसकी बली नहीं चड़ाती अतहे आप यथा शिगर मेरे साथ चलिए मैं आपको किसी गुप स्थान पर लेकर चलती हूँ क्योंकि मेरी ब्राता हिडिम्ब किसी विशन यहां आ सकते हैं और वो वो आपको जीवित नहीं चोड़ेंगे अभी तक आई क्यों नहीं लगता है मुझे ही जाना पड़ेगा क्योंकि मेरी लेकर बड़े लेकर माचा टेख लिए तक नहीं क्योंकि मेरी भी जाना आ सकते हैं जागा कि जाइचा आपको जाइब अपको टुपता है यहागा क्योंकि ऑल अपाफंगा हडिमबा तुम्हें शायद कुंती पुतर भीम सैन की शक्ती का पता नहीं बड़े बड़े योधाओं में इतना साहस नहीं के वो मेरी गदा के एक प्रहार का सामना कर सके यदि तुम्हारा भाई यहां आया तो मैं उसे ऐसी मृत्तु दूँगा जो किसी राक्षिस को नहीं मिले होगी लेकिन आप मेरी बात को समझने का प्रियास करें वो बहुत भीमबा भाया प्रुड़ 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 तुम्हें तनिक भी लज्जा नहीं आई जो अपना भेश वदल कर साधारन मानव से पेम कर रही हो क्या तुम्हारे हिर्दे से तुम्हारे भाता हिडेम्ब का भय खत्म हो गया नहीं भाता हिडेम्ब ये साधारन मानव नहीं बलकि हस्तिनापूर नरेश महराज पांडू के पूत्र भीम से इन है और भाता हिडेम्ब मैं मन ही मन इन्हें अपना पती मान चुकी हूँ और इनसे विवा करना चाहती हूँ हडेम्बा बेशर्म निरलज क्या तुम्हें ये ग्यात नहीं कि तुम राक्षस कुल से हो महाशक्तिशाली राक्षस रेडेम्ब की बहन होकर तुम एक साधारन से दुष्ट मानव को अपना पती मानती हो मैं तुम्हारा रक्त पी जाऊंगा बढिम्बा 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 तुम्हारा रक्त पी जाऊंगा लगता है रक्त पीने का तुम्हें ज्यादा ही चाओ है दुष्ट हडिम आज तक तुमने जितने भी मानव का रक्त पिया है दुष्ट तुम्हें मार कर ये कुंदी पुतर भीम उन सब का हिसाब चुकता करेगा साधारन चा मानव राक्षस राज हिडिम्ब को चुनोती देता है राक्षस राज हिडिम्ब को हिडिम्बा को तो मैं बाद में देखूंगा पहले तुझे मार कर तेरे दुष्ट कर्मों का फल दूँगा पहले भीम्ब की संट णिधुश्यक चुना प्तार लाज हिडिम्वा कि दुल आ कि अुर में ब कारणी। पर दोगा दोगा लुप ओमा की अए और दोगा हुगा पर दोगा की अगा है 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 जओ खरिम्बा लुझा लिम्बा! वोफटोर कोडिٌεί correct me वोफ़ा कोणसे अपी ह। क्या बाद 조ाखोर कि फिवारे ग़िए सेंबर कर दो कर दो कर दो किना और बहुती जो सकति अ कर दो बातकर आपके से खागिया है झाह चौना कर सम्टन कम फिर कि द मिड़ 것으로 हुआए कि अरृव window इस अरृव़बगगगरु THEM आपको bought a waves 3.0 को इसके कि अरूस आ़गगगे अरुी पिर आपदूर ∈विक 6.07 कर gagु़गगर हुए हाए हुग हाए . कम अजया वहाएखो आएखा सक» लेंब। सुित लेंब। वो डिण न einfach भाजस Went भो पहाइ जुर पहाइ झायआ रिम बप उु़ में दाओ पना पना थिया प्र doc कर तूस इंक कि मै दुदक हॉड़itu कर लंप दूए Зबसे कार एाल प्रिम्बा! व्रिम्बाँ हैं हु становится विंघ कर दो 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 के दो कर दो झाहााद रुछ को जो झाहाद प्रफ्ने काम वे जल इना हुआँना करें विल वी रहा लेगको और भार वार लुछ करें दो चो थे एज़ ही फन्या वार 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 विल में वार पार लाद एल वार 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 हुँ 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 हाँ करभ एे प्रुच刀 और खो फRो तर प्रण深त हो अगर घघ just यह जा किस्मेन हो पना इत Вам और अबाँ BTr कि यह कर दो कि दो कि अरिशा कर दो कि देशार बंगां सब desenvolवे saisी leading antin फिरे जिय कि उे उतिले कर दोवार हो कि नहरो प्रूब कि वारे ऑ्नrieben अरिए उले कि कova कि खेल एल जिया हुँ हर अखरो कि रूब कि लेजसे हर घस और झाल हर एर थिसेले ऑफे क्टने किने नह र ते प्रहीद से बिटें हर झे झञए यहुज़्ज़्थ है क्या वर्ध एफ। हुई एफ। इस दुश्ट को इसके पापों का दंड मिल गया चलो अडिम्बा चलो मैं तुम्हें अपनी माता कुंती और भाईयों से मिलवाता हूँ चलो अडिम्बा क्या हुआ क्या हुआ इस पापी और अधर्मी पर आंसू क्यों बहा रही है राजकुमार भाई कितना ही दुश्ट पापी अधर्मी हो लेकिन उसकी मृत्यु पर दुख तो होता ही है प्राता हिडिम को मैंने बहुत समझाया था लेकिन इन्होंने अधर्म के मार्क को नहीं त्यागा जिसका पर ला आज आज ये हुआ धैरिये रखो डिम्बा इस संसार में जो भी अच्छा या बुरा होता है वो इस पर्म पिता पर्मात्मा की इच्छा से होता है हम तो मातर उनके शारों पर चलने वाली कहानी के पातर हैं केवल पातर आपका कथन सित्त है राजगमार मैं इनके अम्रत शरीर का दासंसकार करते हूँ चलो हरिम्बा मैं मा हूँ धर्तिमा तो इस प्रकार हिडिम्बा अपनी भ्राता हिडिम्ब का दासंसकार कर पांडव पुत्र भीम सेन के साथ माता कुंती वे उनके शीष भायों से मिलने चल देती है हिडिम्बा के हिर्दे में अपनी भ्राता हिडिम्ब की मृत्यु का दुख था लेकिन उसे कहीं अधिक प्रसन्ता उसे भीम सेन जैसे वीर को अपने पती रूप में प्राप्थ होने से थी और जब जीवन में अपेक्षाओं से कहीं अधिक खुशी प्राप्थ होती है तो अन्य सभी दुखों का अंत स्वेम ही हो जाता है और यही हिडिम्बा के साथ भी हुआ भीम सेन को प्राप्थ कर लेने की खुशी ने उसे ब्राता हिडिम्ब की मृत्यु की दुख को बुला दिया लेकिन हिडिम्बा के मन में अब कई तरह के विचार चल रहे थे उसे इस बात को लेकर संशे था कि कहीं उसकी राक्षुश कुल में होने के कारण माता कुंती उसे पुत्र वधु की रूप में स्विकार ना करे किन्तु उनकी ये चिंता व्यर्थ निकली करें जब भीम सेन ने हिडिमबा का प्रिच्चे माता कुंती वे भाईयों को दिया तथा अपने साथ घटित सारी घटना का वे ख्यान किया और हिडिमबा के साथ अपनी विवा की इच्चा माता कुंती को बतलाई तो वो बहुत प्रसन हुए और उन्होंने दोनों का गंधर विवा विधीवत रूप से संपन कराया प्रणाम माता सदा सुखी रहो पुत्री सदा सुहागन रहो प्रणाम भ्राता जुदिस्ठो चिरंजीवी भवप्रिय अनुजभीम मेरा सिर्वाद सदेव तुम्हारे साथ है संसार की हार खुशी तुम्हें प्राप्त हो तुम्हारा वेवाईक जीवन सुख में हो अनुजभीम सुख में हो माता आज मेरा जीवन धन्य हुआ जो आपने मुझ राक्षश कुल में पैदा हुई स्त्री को स्विकार किया जिससे मुझे पांडो कुल की पुत्र वदू बनने का सुभागे प्राप्त हुआ सच मुछ माता आप बहुत महान है नहीं पुत्री महान तो तुम हो जो राक्षश स्कुल में पैदा होकर भी इतनी संसकारी हो तुम जैसी सुन्दर सुशील वे गुणी पुत्र वदू पाकर तो मेरा जीवन धन्य हो गया और भाया भीम आपका मैं मा हूँ धर्ती मा तो इस प्रकार माता कुंती ने हिडिम्बा को अपनी पुत्र वदू के रूप में स्विकार कर लिया लेकिन उन्होंने एक शर्त भी रखी कि भीम सेन केवल पुत्र प्राप्ति तक ही हिडिम्बा के साथ हिडिम्ब देश रहेगा हिडिम्बा ने इस शर्त को सहर्ष स्विकार कर लिया तथा सभी से आग्या लेकर हिडिम्बा भीम सेन को अपने साथ आकाश मार्ग से हिडिम्ब देश ले गई अपने साथ प्रापड ने तक है कि अपने साथ का लेकर वहां लेकर प्रापड़ जिस्थों सिर्फ प्रापड़ कर्या तक हुआ है झाल झाल और दोनों वहाँ खुशी खुशी रहने लगे ठीक नोव माह पस्चात देव योग से हिडिम्बा ने एक सुन्दर वे अति शक्तिशाली पुत्र गटोत कच को जनम दिया गटोत कच में कई प्रिकार की देविय शक्तियां जनम से ही थी हिडिम्बा वे भीम सेन इतने वीर पुत्र को पाकर अति प्रसन थे कुछ समय संग रहने के पश्चात भीम सेन वापिस माता कुन्ती वे अपने भाईयों के पास वापिस लोट गए हिडिम्बा बहुत दुखी मन से ये सोच रही थी कि नय जाने अब उनकी पुनह अपने स्वामी से कब भेट होगी लेकिन ये संयोग काफी वर्षों पश्चात हुआ परन्तु प्रस्थितिया लगभग एक समान थी दोनों ही बार पांडव गांधार नरेश मामा शुकनी के छल कपट का शिकार हुए पहले पंडव लाक्षक ग्रह के जलाई जाने से सुरंग मार्ग से काम्यवन पहुचे थे और अब वो जुए में दुर्योदन से अपना समस्त राज पाठ हार चुके थे बदले में उन्हें बारे वर्ष का बनवास वे एक वर्ष का अज्यातवाश भी मिला परन्तु इस बार माता कुंती उनके संग नहीं थी बलिकी, द्रोपती यानि पान्चाली उनके साथ थी उधर बालक घटोत कच्पी अब युवा हो चका था और उनकी भेट अपने पिता श्री भीम सेन से होने वाली थी पिता श्री हस्तिनापूर के महराज ब्रहमनों का कितना सम्मान करते हैं हाँ भाईया, देखो न, हमारी कितने सेवा की और कितने ही तरह के पकवान खिला कर हमें धेर सारी दान्दक्षिना दी क्यों पिता श्री आप कुस बोल क्यों नहीं रहे पूत्र मैं चाहता हूँ कि अब तुम अपने मुख से एक भी शब्द मत निकालो और शिगरता से इस भैंकर जंगल से बाहर निकलो परन्तो क्यों पिता श्री क्यों कि पूत्र इस जंगल में ऐ संख्य शक्ति शाली मायावी राक्षिस रहते हैं अगर किसी ने हमारी आवाद सुन ली तो हम सब मारे जाएंगे इसलिए चुपचाप चलो जे पिता से इसलिए आपल में आवाद सो हमारी कर दो, जा दो, पाने लाता दो, फिन का दो प्पाला का दो, जा दो जाज़ कि झा दो, पाने का जड़ा दो, झा दो जाता है कर दो कि और जुम्यून तुम्यून दिएर थाराफ्वान दिल्टर भॉरण भॉर्ण कि अपे इस वार भॉर्ण कि अष्मयून ऑफ़ंग कि अष्मयून जुमयून कि ऑल actions कि अपे ऊच्वार गीजून कि अइस्वार्ड्ग कि अवर मिरॉर प्रश्रावं फेल कोड़ोस पूझा आपकोड़ोस हरा आपकोड़ो हुआ हरा आपकोड़ो हरा आपकोड़ो फेल है थैरो जी जी हमें षका कर दू हम पर दया करो हमें जाने दू हमें शेमा कर दू हम पर दया करो हमें जाने दू तुम चारों में से कोई एक हमारे साथ चलो परंतु परंतु जो रक्षे स्राच क्यों मेरी माता यहां समीफ ही तपस्या कर रही है और उन्हें देवी को प्रसंद करने के लिए एक इंसान की बली देनी है इसलिए तुम में से कोई एक हमारे साथ चलो यह रक्षे स्राच तो ठीक है मैं तुम्हारे साथ चलता हूं तुम मेरे पुत्रों को जाने दो तो ठीक है चलो नहीं पिता स्री नहीं पिता स्री पिता स्री आप यह क्या कर रहे है अकशे है है अगर आपको कुछ हो गया तो हमारा क्या होगा और माता स्री तो आपके बिना जीवित नहीं पचेंगी इसलिए पिता स्री मैं मैं पली के लिए इस राक्सिस के साथ जाऊँगा क्योंकि मैं मेरे भाईयों में सबसे बड़ा हूँ अत्याप पिताश्री मुझे अनुमती दें नहीं नहीं पुत्र नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते तुम तो मेरे प्रान हो मेरे सबसे प्रिये हो अगर तुम चले गए तो मैं शन भर भी जीवित नहीं रहूंगा नहीं रहूंगा पुत्र नहीं रहूंगा पूत्र तुम नहीं जा सकते पूत्र नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते तो ठीक है पिताश्री मुझे जाने की आग्या परदान करें और वैसे भी मैं भाईयों में सबसे छोटा हूं इसलिए मेरा ये करतव्य बनता है कि मैं अपने बड़े भाईयों की रक्षा करूं मुझे आग्या दे पिताश्री मुझे आग्या दे नहीं पूत्र तुम तो बहुत छोटे हो और तुम अपनी माता के प्रिये भी हो तुम्हारे बिना तुम्हारी माता तो पल भर में ही अपने प्राण त्याग देगी नहीं पूत्र मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा नहीं पूत्र नहीं ही प्रह्मनों तुम शिक्र निर्ने करो कि कौन मेरे साथ चलेगा वरना तुम सभी मारे जाओगी हम्हे राक्सेसराज निर्ने हो गया है बड़ा पुत्र पिता सिरी का प्यारा होता है और छोटा पुत्र माता सिरी का मैं मंजला हूँ इसलिए मैं किसी का प्रिय नहीं मैं आपके साथ चलता हूँ ठहरो